ओम शांति। आज 25 अप्रैल 2022 है। आज के Slogan से ये स्पष्ट रूप से जानेंगे कि हमें परफेक्ट कैसे बनना है, परफेक्ट किसको कहा जाता है। तो आइए सुनते हैं आज के Slogan से। किसी भी प्रकार के डिफेक्ट से परे रहना ही परफेक्ट बनना है। दुनिया में जब किसी फैक्ट्री के अंदर कोई चीज़ बनी जाती है तो ये देखा जाता है कि वो चीज़ परफेक्ट बने, और यदि कभी किसी कारणवश कोई डिफेक्टेड माल उस फैक्ट्री के अंदर से निकल करके आता है तो उस डिफेक्टेड माल को रिजेक्ट किया जाता है और सिर्फ परफेक्ट चीज़ को ही सेलेक्ट किया जाता है। तो कहने का भाव ये है कि जिस चीज़ में डिफेक्ट माल होते हैं या जो डिफेक्टेड होते हैं वो अपने आप में ही उसकी वैल्यू कम हो जाती है और परफेक्ट चीज़ की वैल्यू ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। ठीक इसी प्रकार से इस अलौकिक दुनिया में भी हमें बाबा परफेक्ट बना रहे हैं। अगर किसी भी कारण से आत्मा में डिफेक्ट आ जाती है, डिफेक्ट आना मतलब मन के संकल्पों में कमज़ोरी का आना, वाणी में सत्यता का न होना, संबंध संपर्क में टकराव होना, ये सब डिफेक्ट की निशानी है। तो ये सब डिफेक्ट होने के कारण हमारी जो वैल्यू है, आत्मा की वैल्यू है, वो कम हो जाती है। तो इसीलिए कहा कि हमें अपने परफेक्शन की ओर ध्यान देना है, कोई डिफेक्ट ना हो। तो ये डिफेक्ट का कारण क्या है? डिफेक्ट का कारण है माया का इफ़ेक्ट। माया के इफ़ेक्ट माना माया के प्रभाव में आ जाना। अब जब ही माया के प्रभाव में आ जाती है आत्मा, तभी डिफेक्ट हो जाते हैं और डिफेक्ट के कारण से परफेक्ट नहीं बन जाते, जिसको बाबा सोलह कला संपूर्ण कहते हैं। इसीलिए चौदह कला को संपूर्ण नहीं कहते, क्योंकि चौदह कला में भी कहीं ना कहीं डिफेक्ट रह जाने के कारण उसे संपूर्ण नहीं कहा जाता, सोलह कला को ही संपूर्ण कहा जाता है। जिस प्रकार से किसी मौसम के कारण से या खान पान के कारण से शरीर में भी इफ़ेक्ट आ जाते हैं, जैसे बीमार पड़ जाते हैं, तो उसी प्रकार से माया के इफ़ेक्ट के कारण से आत्मा में भी डिफेक्ट आ जाती है। संकल्प, मन, वाणी, संबंध संपर्क में डिफेक्ट आ जाते हैं और इसी डिफेक्ट के कारण से परफेक्शन की ओर बढ़ नहीं सकती। तो हमें क्या करना चाहिए जो इफ़ेक्ट प्रूफ बने, जिससे हम डिफेक्ट से दूर रहे, डिफेक्ट से परे रहे।
बाबा कहते हैं जितना आप ज्ञान स्वरूप बनेंगे, जितना सेंसिबल बनेंगे, उतना इफेक्ट से दूर रह पाएंगे। जैसे दुनिया में भी जब कोई दुश्मन वार करते हैं तो उनको कमज़ोर बनाने की कोशिश करते हैं, तब जाकर के वो वार कर पाते हैं और विजय प्राप्त कर लेते हैं। उसी प्रकार से माया भी आत्मा के सेंस को कमज़ोर करने की कोशिश करती है, माया भी ज्ञान को भी कमज़ोर करने की कोशिश करती है, तब जाकर के वार करती है। तो राइट क्या है, रॉन्ग क्या है, इसको ना समझने के कारण से माया के इफेक्ट में आ जाते हैं, डिफेक्ट के वश हो जाते हैं और परफेक्ट नहीं बन जाते हैं। एक ही इफेक्ट के कारण से कई डिफेक्ट आत्मा के अंदर आ जाती हैं। तो आइए हम अपने ज्ञान के फाउंडेशन को बढ़ाएं, स्ट्रॉन्ग बढ़ाएं और उसी के आधार से हम डिफेक्ट प्रूफ बने और परफेक्ट बन जाए। ओम शांति।